Hey guys welcome back. तो मार्केट का क्विक update जो है हम यहाँ पर फटाफट ले लेते हैं, क्योंकि bitcoin की price जो है सेवेंटी थाउजेंड डॉलर्स एक नया ऑल टाइम हाई यहाँ पर bitcoin ने बनाया। तो congratulations to all the ढीठ हॉडलर्स। लेकिन यहाँ पर मार्केट में भी कुछ चीज़ें जिसका थोड़ा सा आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, थोड़ा सा केयरफुल आप यहाँ पर रहना, उसके बारे में बात करेंगे हम। सबसे पहले bitcoin को अगर हम देखते हैं तो यहाँ पर एक पॉजिटिव चीज़ जो बहुत अच्छी है, जो मेरे टीए के अकॉर्डिंग काफ़ी प्रॉपरली यहाँ पर मैच कर गई, जहाँ पर प्रीवियसली मैं आपसे बात कर रहा था कि यहाँ पर अगर करेक्शन आता है bitcoin की price यहाँ पर सिक्सटी फाइव थाउजेंड डॉलर्स तक जाए इट इज़ फाइन, लेकिन उसके बाद अच्छे वॉल्यूम का एक हमको जंप देखने को मिले जहाँ पर सीधे हम सिक्सटी सेवन थाउजेंड डॉलर्स के ऊपर डेली कैंडल क्लोज करें। एंड वही फाइनली जो price मूवमेंट है ना हमको देखने को मिल गया, जहाँ पर करंटली अगर आप देखोगे तो डेली कैंडल जो है आज की वो यहाँ पर सिक्सटी सेवन थाउजेंड डॉलर्स के ऊपर ही यहाँ पर ट्रेड कर रही है। लेकिन यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्या होता है, डेली कैंडल क्लोजिंग ऊपर हो तो गई, लेकिन फॉलोइंग कैंडल्स भी यहाँ पर इंपॉर्टेंट है। तो यहीं पर अब सपोर्ट वाइज यहाँ पर इंपॉर्टेंट हमारे लिए सिक्सटी सेवन थाउजेंड डॉलर्स का जो लेवल है ना ये हो जाएगा, क्योंकि अब फाइनली हमारा जो पुराना ब्रैकेट था जिसके अंदर इतने टाइम से हम ट्रेड कर रहे थे, अब फाइनली उससे हम बाहर निकले। तो अगर यहाँ पर सपोर्ट बनता है that will be quite bullish. And what I want to see is, क्योंकि अगर आप देखोगे ना bitcoin का जो बुल रन होता है स्पेशली 2013 या 2017 के एंड के मंथ साल के नवंबर दिसंबर, तो ये ऐसा टाइम होता है जहाँ पर बहुत मैसिव price मूवमेंट देखने को मिलते हैं। तो उसी अकॉर्डिंग अभी रिसेंटली हमको उतने कोई बड़े price मूवमेंट एक्चुअली में bitcoin में देखने को मिले नहीं है। तो अभी करंट मार्केट के अकॉर्डिंग ना यहाँ पर मतलब अगर मूवमेंट आना है नवंबर दिसंबर के अंदर, जैसा काफ़ी एनालिस्ट बोलते हैं कि हंड्रेड थाउजेंड डॉलर्स भी पॉसिबल है, तो यहाँ पर एक्चुअली में अब हमको कैंडल्स देखने को मिलनी चाहिए, कम से कम सात हज़ार डॉलर की कैंडल एक ही दिन में, आठ हज़ार डॉलर की कैंडल, दस हज़ार डॉलर की कैंडल। तो वही अगर कैंडल्स आएगी तो पॉसिबल है bitcoin की price जो है ना यहाँ पर मतलब उस स्पेस के अंदर हंड्रेड थाउजेंड डॉलर्स के लेवल तक भी यहाँ पर चले जाए। तो that is something which I am waiting and seeing कि क्या वो उस तरह की वॉल्यूम कैंडल्स यहाँ पर आती है कि नहीं आती है, स्पेशली अगर सिक्सटी सेवन थाउजेंड डॉलर्स के ऊपर सपोर्ट बन जाता है। अब जो नेक्स्ट लेवल देखना जहाँ पर आपको केयरफुल रहना पड़ेगा वो यहाँ पर अभी भी यही है seventy seven thousand five hundred dollars, जहाँ पर थोड़ा सा आप सतर्क रहना। जैसा हमने यहाँ पर आपको पहले सिक्सटी सेवन थाउजेंड डॉलर्स पे वार्न किया था, वैसे ये लेवल रहेगा पाँच सौ हज़ार डॉलर ऊपर नीचे आप मान लेना, ठीक है। दूसरी एक और चीज़ मैं आपको ये बोलूँगा, मैं क्यों बोल रहा था आपको थोड़ा सा यहाँ पर केयरफुल रहना, क्योंकि अभी क्या bitcoin की price के अंदर ऑल्दो यहाँ पर मूवमेंट तो पॉजिटिव आया है, लेकिन मार्केट में हमेशा एक चीज़ जो बहुत इंपॉर्टेंट होती है कि यहाँ पर शॉर्ट और लॉन्ग्स का बैलेंस, और जब भी वहाँ पर इनबैलेंस होता है मार्केट में वॉलेटिलिटी आती है। अब हो क्या रहा है मार्केट में, क्योंकि इतना पॉजिटिव मूवमेंट है, नया ऑल टाइम हाई बन गया, लोग काफ़ी यहाँ पर बुलिश हो रहे हैं, तो बहुत सारे लोग जो होते हैं वो लॉन्ग की पोजीशंस ओपन करते हैं, और जब बहुत ज़्यादा लॉन्ग की पोजीशंस ओपन हो जाती हैं मार्केट में वॉलेटिलिटी आने के चांसेस बहुत ज़्यादा यहाँ पर हो जाते हैं, ताकि यहाँ पर लोग जो है फटाफट अपनी पोजीशंस क्लोज करें या स्टॉप लॉस सेट हो जाए या फिर वो लिक्विडेट यहाँ पर हो जाए, जो स्पेशली खतरों के खिलाड़ी हाई लेवरेज लेते हैं और कूद जाते हैं ट्रेड में जय माता दी करके, <laughs> तो उनके लिए। तो इसलिए यहाँ पर थोड़ा सा आप ध्यान रखना, जहाँ पर अभी अगर आप करंटली देखोगे ना तो फंडिंग रेट भी जो है एक्सचेंजेस पे, सारे एक्सचेंजेस पे अभी फंडिंग रेट यहाँ पर पॉजिटिव हो गई, ऑल्दो यहाँ पर ग्रोथ का चांस है, स्कोप का और ऊपर हो सकता है, बट स्टिल ऐसे लेवल पे जहाँ पर सतर्क रहने की थोड़ी ज़रूरत है। बाकी फियर एंड ग्रीड इंडेक्स भी अगर आप देखोगे तो 84 के लेवल पे आ गया और ग्रोथ के चांसेस है, बट एक ऐसा लेवल है जहां पर you have to be a bit careful, bit careful in terms of trading perspective कि अपनी कोई भी आप पोजीशंस ओपन कर रहे हो उस चीज़ को लेकर, ठीक है। बाकी अभी भी सिक्सटी सेवन थाउजेंड डॉलर्स का जो लेवल है वो मैं देख रहा हूँ यहाँ पर डेली कैंडल क्लोजिंग के अकॉर्डिंग। लेकिन थोड़ा सा अगर वर्स्ट केस और यहाँ पर अगर आप देखना चाहो ना कि अगर यहाँ पर मान लो कि एक्सचेंजेस के अकॉर्डिंग शॉर्ट एंड लॉन्ग का डिफरेंस देख के थोड़ा सा price में वॉलेटिलिटी है तो किस लेवल तक price जा सकती है, तो आप लेवल यहाँ पर देख सकते हो sixty five thousand five hundred dollars से लेके सिक्सटी सेवन थाउजेंड डॉलर्स का लेवल। ये एकदम वर्स्ट केस सिनेरियो में बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी है ये एरिया टच भी नहीं हो, मोर ओवर सिक्सटी सेवन थाउजेंड डॉलर्स के ऊपर ही रहे। लेकिन अगर वो आती है वॉलेटिलिटी तो एटलीस्ट now you know कि कौन सा लेवल है जो आपको यहाँ पर देखना है। बाकी bitcoin की अगर हम price करेंगे तो नेक्स्ट लेवल अब मैं सेवेंटी सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का यहाँ पर देख रहा हूँ। लेट्स सी अब वो कब तक पॉसिबली यहाँ पर हिट होता है। बाकी न्यूज़ वाइज तो बहुत पॉजिटिव चीज़ें हो रही हैं bitcoin को लेके all over the world. I think next जो बहुत बड़ी चीज़ जो bitcoin के लिए पॉजिटिव रहेगी और price में बहुत पॉजिटिव इंपैक्ट कर सकती है वो ये है कि जब यूएस के अंदर यहाँ पर physically backed bitcoin ETF approve होते हैं, जिसके लिए डेट अभी तक कंफर्म नहीं है, लेकिन वहाँ के पॉलिटिशियन भी पुश कर रहे हैं कि उसको आप अप्रूव करो, क्यों अप्रूव नहीं कर रहे हो, फ्यूचर्स ईटीएफ ज़्यादा बढ़िया है स्पॉट से, तो, तो वो चीज़ के लिए ट्राई कर रहे हैं। Let's see when it happens. दूसरा यहाँ पर ये चीज़ है कि अभी अगर आप देखोगे यूएस के अंदर एफडीआईसी जो है ना वो ये फिगर आउट करने की कोशिश करें कि कैसे बैंक्स के अंदर भी crypto एसेट्स को इंटीग्रेट किया जाए, जहां पर लोग जो अपने crypto एसेट्स को बैंक्स पे भी यहाँ पर रख पाए। तो ये एफडीआईसी छोटी मोटी मतलब कोई डिपार्टमेंट नहीं है, मतलब ये फेडरल डिपॉजिट इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन है ये यूएस के अंदर, मतलब ये यूएस के अंदर मतलब एक गवर्नमेंट बॉडी है जो बहुत बड़ी यहाँ पर चीज़ है, जो अब ये प्लान कर रहे हैं और सोच रहे हैं कि कैसे हम ये कर सकते हैं कि यहाँ पर बैंक्स के अंदर crypto एसेट्स जो है उनको एनेबल करा जाए। एंड उसके लिए इन्होंने यहाँ पर जो इनकी चेयरमैन है उन्होंने यहाँ पर स्टेटमेंट दी है कि if we don't bring this activity inside the banks it is going to develop outside the banks. तो उनका ये बोलना है कि अगर बैंक्स में नहीं किया तो ये crypto एक्सचेंजेस सब कुछ ले जाएंगे, लोग बाकी जगह जाके ट्रेड करेंगे, एंड बैंक्स के लिए तो इंपॉर्टेंट होता है पैसा यहाँ पर रखना। तो इसलिए अब आने वाले टाइम पर देखना यही चीज़ होगी। यूएस में, ऑस्ट्रेलिया में भी बैंक्स है जो अब ये प्लान कर रहे हैं कि आप crypto कस्टडी बैंक्स के अंदर ही रख सकते हो, एसेट्स को होल्ड कर सकते हो। लेकिन अब आने वाले टाइम पे ये एक नॉर्मल चीज़ हो जाएगी जहां पर बैंक्स भी आपको सर्विसेज देंगे कि crypto एसेट जो अपने बैंक में आप रखो, साथ में अगर आप ट्रेड करना चाहो तो आप ट्रेड भी कर लो। जैसे गोल्ड भी लोग बैंक के अंदर रखते हैं ना, तो वैसे तो ये चीज़ यूएस में तो बाहर हो रही है, पॉसिबली india के अंदर भी कोई पॉजिटिव news है, ऑल्दो news मीडिया तो बोल रहा है कि अब रेगुलेशन ड्राफ्ट के ऊपर काम हो रहा है, जिसकी पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा हो सकती है, क्योंकि ऑल ओवर द वर्ल्ड तो चीज़ें बहुत ही पॉजिटिव तरीके से यहाँ पर हो रही है, बट सोर्सेज का कभी पता नहीं है, news वाले सोर्सेज कौन कौन सी news दे देते हैं india के अंदर crypto को लेके, वो तो वैसे ही आपको खुद ही आइडिया है यहाँ पर। बट लेट्स सी यहाँ पर चीज़ें किस तरह से होती हैं। तो bitcoin को लेके तो बहुत ही पॉजिटिव चीज़ें जो है ना यहाँ पर आने वाले टाइम के अंदर, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आपको वॉलेटिलिटी नहीं देखने को मिलेगी। अभी भी मैं आपको बता देता हूँ फिर से अगर आप पुराने हो तो आपको पता है, लेकिन अगर आप सोच रहे हो फिर से वॉलेटिलिटी नहीं आएगी तो पंद्रह, बीस, तीस परसेंट तो नॉर्मल है यहाँ पर bitcoin के अंदर, वो डेफिनेटली देखने को मिलेगी।
अगर आप नए।
अब वो देखना है वो सेवेंटी सेवन थाउजेंड डॉलर्स पे आती है या हंड्रेड थाउजेंड पे आती है या फिर यहीं पर आती है, तो उस चीज़ की तो आदत जो है ना यहाँ पर आप डाल लो। बाकी यहाँ पर ऑल्ट्स की बात करेंगे ना, bitcoin का जो price मूवमेंट है, अगर ये एक्चुअली में यहाँ पर हमको जो मैं वॉल्यूम ब्रेकआउट की बात कर रहा हूँ कि सपोर्ट बना के ब्रेकआउट आ जाता है, तो यहाँ पर ऑल्ट्स के अंदर जिस तरह का हमको एक्सप्लोजन देखने को मिलेगा ना वो बहुत अनरियलिस्टिक यहाँ पर होगा, मतलब बहुत ही अलग लेवल पे। इथीरियम ईजिली यहाँ पर eight to nine thousand dollars भी जा सकता है, अगर bitcoin जो सेवेंटी सेवन थाउजेंड डॉलर्स का जो लेवल है ना वहाँ तक भी चले जाए उसको ब्रेक करता है। Binance ईजिली यहाँ पर आप मान लो eight hundred nine hundred dollars ही मैंने आपको पहले भी बोला था, ऑलमोस्ट अगर आप देखोगे six hundred and forty seven dollars पे यहाँ पर चला गया, उस लेवल तक भी यहाँ पर जा सकता है। इनफैक्ट सारे कॉइन्स के अंदर ऐसी ऐसी ग्रोथ हमको देखने को मिलेगी जो बहुत अलग लेवल पर होगी। इनफैक्ट ऑल्ट सीजन जो एक्चुअली में आता है ना, अभी तक वो आया नहीं है, मतलब पहले वाले जो हैं ये मिनी सीजन है। अभी जैसे जैसे मार्केट ग्रो करेगा, मार्केट में नए लोग भी यहाँ पर एंटर करेंगे ना, तो उसके बाद जो एक्चुअल ऑल्ट सीजन आएगा वो बहुत अलग लेवल पे होगा। तो उसके लिए वील बी प्रिपेयर्ड, अपन भी उस टाइम पे एकदम करेक्ट ट्रेड जो है यहाँ पर अपन लेने की कोशिश करेंगे। तो it's going to be very exciting times guys, मतलब अब नेक्स्ट जो दो तीन चार महीने जो है ना ये बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत क्रूशियल टाइम यहाँ पर रहेगा, जहाँ पर सीरियसली ट्रेड करके अगर अच्छा पैसा बनाना है तो बहुत बेस्ट टाइम यहाँ पर रहेगा। तो लेट्स सी अभी bitcoin के अंदर ये जो यहाँ पर मूवमेंट है वहाँ पर क्या होता है अभी नेक्स्ट फॉलोइंग डेज के अंदर, उसके बारे में हम आपको अपडेटेड रखेंगे। बाकी अगर आप चाहो Telegram वाली हमारी हवेली है वहाँ पर भी ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ पर भी we'll try to keep you updated. बाकी आपके क्या व्यू पॉइंट्स है ओवरऑल मार्केट के बारे में, और अगर आपको आज का फॉर्मेट जो है ये अच्छा लगा तो कमेंट्स में डाल के आप जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करिए गाइज एंड सब्सक्राइब भी करिए, that is the only thing that keeps us motivated. तो आज के वीडियो में गाइज इतना ही, बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye and take care, bye bye.